Hi friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक छोटा सा Voltmeter इस्तेमाल करके जितना भी सारा इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होता है इन सब कैसे आप एक एक करके आप टेस्ट कर सकते हो बिना कोई मल्टीमीटर का यहाँ पर इस्तेमाल किए। ठीक है, मल्टीमीटर खराब हो गया है या फिर मल्टीमीटर नहीं है या फिर और कुछ जुगाड़ नहीं है कोई इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट को टेस्ट करने के लिए, तब आप एक छोटे से Voltmeter का इस्तेमाल करके भी सारे कंपोनेंट को यहाँ पर टेस्ट कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम एक छोटा सा Voltmeter का इस्तेमाल करके सारे इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट को हम एक एक करके टेस्ट कर सकते हैं। तो बस आप इस वीडियो से आखिर तक बने रहिए। तो ये जो Voltmeter है इसको चलाने के लिए हमें एक पावर सप्लाई की जरूरत होगा। तो यहाँ पर मैं यूज करने वाला हूँ थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का लिथियम आयन Battery. अगर आप चाहो तो यहाँ पर फाइव वोल्ट का पावर सप्लाई भी इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, हम लेंगे दो टेस्टिंग प्रूफ जो कि मैंने मल्टीमीटर से काट के निकाल लिया है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। ठीक है, और अभी हम लेते हैं अपना Voltmeter. तो इसका जो कि दो टर्मिनल नेगेटिव एंड पॉजिटिव, तो किसी एक को लेकर के हमें Battery के साथ कनेक्शन करना होगा। अगर मैं यहाँ पर नेगेटिव ले रहा हूँ तो इस नेगेटिव को मुझे कनेक्शन करना होगा Battery के नेगेटिव पर। ठीक है, ये दो टर्मिनल अगर हम इन दोनों का आपस में जोड़ते हैं तो यहाँ पर Voltmeter आपको रीडिंग दिखाएगा कि यहाँ पर कितना वोल्टेज है। तो इस Battery में अभी थ्री पॉइंट नाइन एट वोल्ट जो कि इस Battery का वोल्टेज अभी अवेलेबल है। ठीक है, देखिए ये आपका Battery का पॉजिटिव, इसका मतलब ये आपका हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ पर मैं कनेक्शन कर देता हूँ अपने रेड वाले टर्मिनल को, और ये जो टर्मिनल है जो कि आपका Voltmeter से निकला हुआ है, तो ये देखिए नेगेटिव यहाँ से गया हुआ है। ठीक है, और नेगेटिव Voltmeter से होते हुए यहाँ तक आ चुका है। तो यहाँ पर हमें कनेक्शन करना होगा अपने ब्लैक वाले टर्मिनल को। दोनों का आपस में अगर जोड़ता हूँ, जैसे कि हम मल्टीमीटर पर कंटिन्यू टेस्ट करते हैं उसी तरह ये भी यहाँ पर काम करने लगेगा। बस वहाँ पर आपको रीडिंग दिखाता है और Buzzer बजता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ रीडिंग दिखाएगा। तो देखिए अगर मैं इन दोनों का आपस में जोड़ता हूँ तो यहाँ पर आपको वोल्टेज शो कर रहा है थ्री पॉइंट नाइन एट। अगर मैं लाइट यहाँ पर ऑफ कर दूँ तो देखिए अगर मैं इन दोनों को हटा देता हूँ तो कुछ भी शो नहीं कर रहा है। ओके, अब हम एक एक करके टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं यहाँ पर एक diode. तो हम diode से टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। तो diode का ये आपका एनोड, ये है कैथोड। ठीक है, तो एनोड पर मैं लगाता हूँ पॉजिटिव को और कैथोड पर मैं लगाता हूँ नेगेटिव को। तो देखिए यहाँ पर Voltmeter जो है कुछ रीडिंग यहाँ पर शो कर रहा है, इसका मतलब diode के अंदर से करंट जो फ्लो कर रहा है। तो diode जो आपका खराब हो चुका है, इसकी वजह से यहाँ पर करंट जो है फ्लो कर रहा है। अभी हम क्या करते हैं कि diode को उल्टा करके देखते हैं, यानी कि एनोड पर नेगेटिव और कैथोड पर पॉजिटिव। तो अभी देखिए Voltmeter कोई भी रीडिंग यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। अगर यहाँ पर रीडिंग शो करता है दोनों साइड से टेस्ट करने पर तो आपका जो diode है ये आपका खराब हो चुका है। लेकिन अगर ये सिर्फ और सिर्फ सही डायरेक्शन में करंट फ्लो करवाता है, इसका मतलब आपका जो diode है ये आपका सही सलामत है।
तो अभी मैं लेता हूँ यहाँ पर एक टेन ओम्स का रेजिस्टेंस, इसके जरिए आप रेजिस्टेंस को भी टेस्ट कर सकते हो। तो देखिए कैसे टेस्ट करना होगा मैं आपको बताता हूँ। तो पहले आपको चेक करना होगा कि आपका जो कि Voltmeter यहाँ पर कितना रीडिंग दिखा रहा है। तो जैसे कि यहाँ पर भी दिखा रहा है थ्री पॉइंट नाइन एट वोल्ट, ठीक है। और अभी देखते हैं resistor पर लगाने के बाद कितना दिखा रहा है। तो ये दिखा रहा है थ्री पॉइंट एट सेवन वोल्ट यहाँ पर ये दिखा रहा है, यानी कि रेजिस्टेंस को लगाने के बाद वोल्टेज यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है। इसका मतलब आपका जो रेजिस्टेंस है, जो कि resistor है, ये आपका सही सलामत है, ठीक है। resistor यहाँ पर खराब होता है तो या तो ये रीडिंग नहीं दिखाएगा, या फिर जो कि आपका पहला रीडिंग था, ठीक है, जो कि आपका ओरिजिनल रीडिंग था वही दिखाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर रीडिंग डाउन हो रहा है, इसका मतलब resistor ये आपका सही सलामत है। मैं यहाँ पर कुछ ज़्यादा वैल्यू का resistor लेता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर ले रहा हूँ एक टू ट्वेंटी ओम्स का एक resistor, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ पर टेस्ट करता हूँ तो यहाँ पर हमें दिखा रहा है टू पॉइंट नाइन एट वोल्ट, इसका मतलब जो कि resistor है इसके वजह से वोल्टेज यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए हमें ये कम वोल्टेज यहाँ पर दिखा रहा है, ओके। अब हम टेस्ट करने वाले हैं एक LED को, तो LED के पॉजिटिव पर पॉजिटिव, नेगेटिव पर नेगेटिव, तो यहाँ पर जो LED आपका थोड़ा सा ही ग्लो करेगा, ओके। अगर मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर जो LED आपका थोड़ा सा ही ग्लो करता है, ओके। अगर हम इसको उल्टा कनेक्शन करेंगे तो यहाँ पर कोई भी रिएक्शन नहीं होगा, ना तो LED पर ना ही Voltmeter पर, ठीक है। आपका LED खराब हो चुका है तब आप कैसे पता लगा सकते हो? तो देखिए जो LED आपका खराब है तो यहाँ पर कितना वोल्टेज दिखा रहा है, थ्री पॉइंट नाइन फोर। अगर हम इसको उल्टा कनेक्शन भी करते हैं तब भी यहाँ पर वोल्टेज जो है आपको दिखा रहा है थ्री पॉइंट नाइन फोर, ठीक है। या तो आपको फुल वोल्टेज यहाँ पर दिखाएगा या तो कुछ भी नहीं दिखाएगा। Capacitor लेते हैं और इसको हम टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं लगाता हूँ नेगेटिव पर पॉजिटिव और पॉजिटिव पर नेगेटिव, तो आप देखना जो कि Voltmeter है थोड़ा सा यहाँ पर रीडिंग दिखाएगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। आपने देखा बस थोड़ा सा ब्लिंक किया उसके बाद बंद। अगर हम इसको सीधा चेक करते हैं यानी कि पॉजिटिव पर पॉजिटिव और नेगेटिव पर नेगेटिव, तो वही होगा, बस थोड़ा सा रीडिंग यहाँ पर आएगा उसके बाद बंद हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका Capacitor खराब हो चुका है तो यहाँ पर जो रीडिंग है यह आपका कंटिन्यूसली दिखाएगा, ठीक है। जैसे कि अभी दिखा रहा है उसी तरह ये कंटिन्यूसली यहाँ पर रीडिंग जो है दिखाएगा। लेकिन अगर ये सही सलामत है तो बस थोड़ा सा यहाँ पर रीडिंग जो है दिखाएगा, उसके बाद बंद हो जाएगा, ओके। तो अगर हम यहाँ पर एक LDR को टेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पर एक LDR को टेस्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए LDR जो कि लाइट डिपेंडिंग resistor होता है, इसका जो रेजिस्टेंस होता है यहाँ पर लाइट के हिसाब से वेरी करता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी दिखा रहा है टू पॉइंट एट जीरो वोल्ट और अगर मैं यहाँ पर अंधेरा करता हूँ तो कुछ भी शो नहीं कर रहा है। जैसे जैसे यहाँ पर रोशनी बढ़ता जाएगा वैसे वैसे वहाँ पर रीडिंग जो है बढ़ता जाएगा, ठीक है।
तो यानी कि आपका जो LDR ये आपका सही सलामत काम कर रहा है। और उसके बाद हम चलते हैं अपना transistor की ओर। तो ये मेरे पास एक है B C five four seven, यानी कि ये आपका एन पी एन transistor. यहाँ पर आपको मिलता है N P N negative positive negative, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि पी यानी कि पॉजिटिव पर मैं लगाता हूँ पॉजिटिव को और एन पर मैं लगाता हूँ नेगेटिव को। तो यहाँ पर आपका जो कि Voltmeter कुछ रीडिंग यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। और अगर मैं इस साइड लगाता हूँ तो यहाँ पर कुछ रीडिंग ये शो कर रहा है। तो अगर हम इसको उल्टा लगाते हैं यानी कि पी पर एन एंड एन पर पी, तो देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर कुछ भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। अगर उल्टा कनेक्शन करने पर भी रीडिंग शो कर रहा है, इसका मतलब आपका जो transistor है खराब हो चुका है, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पर चलता हूँ एक वोल्टेज रेगुलेटर, जो कि एक सेवन एट जीरो फाइव का एक वोल्टेज रेगुलेटर है। तो इसको भी हम इसके जरिए टेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए ये रहा इसका इन ग्राउंड एंड आउट, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, इसका जो कि ग्राउंड है जो कि इसका बॉडी के साथ कनेक्टेड है, तो ग्राउंड पर हमें देना होगा पॉजिटिव एंड आउट पर हमें देना होगा नेगेटिव। तो देखिए हमें यहाँ पर Voltmeter शो कर रहा है थ्री पॉइंट जीरो नाइन वोल्ट यहाँ पर शो कर रहा है। और अगर हम इसको इन पर लगाते हैं तो यहाँ पर भी वोल्टेज शो कर रहा है थ्री पॉइंट वन थ्री वोल्ट, ठीक है। अगर इसको सीधा कनेक्शन करने पर ये वोल्टेज शो करते हैं, यानी कि ग्राउंड पर नेगेटिव एंड इन पर पॉजिटिव या फिर आउट पर पॉजिटिव, तो यहाँ पर अगर वोल्टेज शो करता है इसका मतलब आपका जो कि IC आपका खराब हो चुका है। लेकिन अगर ये उल्टा कनेक्शन करने पर अगर आपका वोल्टेज शो करता है, इसका मतलब जो कि IC है यह आपका सही सलामत है, ठीक है। और उसी तरह अगर हम बात करें Buzzer की, तो Buzzer के भी हम यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। बस आपको पॉजिटिव पर पॉजिटिव, नेगेटिव पर नेगेटिव को कनेक्शन करना है। तो जो कि Voltmeter बस थोड़ा सा रीडिंग यहाँ पर दिखाएगा और जो कि Buzzer है थोड़ा सा यहाँ साउंड करेगा, ठीक है। अगर हम इसको उल्टा कनेक्शन करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर कुछ भी रिएक्शन नहीं हो रहा है, इसका मतलब आपका जो कि Buzzer ये आपका सही सलामत काम कर रहा है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर इस वाले Capacitor का इस्तेमाल करते हैं जिसे हम पी एफ बी कहते हैं, ठीक है, तो इसको अगर हम यहाँ पर टेस्ट करना चाहते हैं तो देखिए अगर मैं इसको यहाँ पर लगाता हूँ तो यहाँ पर मुझे Voltmeter कुछ भी शो नहीं कर रहा है। अगर हम इसको उल्टा कनेक्शन करते हैं, वैसे तो ये जो Capacitor है आपका नॉन पोलराइज Capacitor, इसका कोई पोलराइज नहीं होता है, लेकिन अगर हम इसको डायरेक्शन चेंज करते हैं तो यहाँ पर कोई भी रिएक्शन नहीं हो रहा है। लेकिन अगर ये Capacitor खराब होता तो यहाँ पर हमें कंटिन्यूटी वोल्टेज दिखाता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो दोस्तों देखा आपने कैसे हम एक छोटा सा Voltmeter को इस्तेमाल करके काफ़ी सारे Electronics कंपोनेंट को टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप काफ़ी सारे Electronics कंपोनेंट को टेस्ट कर सकते हो। अगर मैं बताऊंगा video जो बहुत ही लंबा हो जाएगा। आप इसी तरह से हर एक Electronics कंपोनेंट का आप टेस्ट कर सकते हो। तो आशा करते हैं आज का जो video था आपको पसंद आया होगा। अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और अगर आप चैनल पर नए हो और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आप फिर मिलते हैं अपने नए video में कुछ नए नए प्रोजेक्ट के साथ।